नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको ज्ञात है, CGPSC 2019 प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए छात्र हित के लिए competition Community ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है। इस इनिशिएटिव का नाम है Fast Track Revision कोर्स या FTR। इस इनिशिएटिव के जरिए विभिन्न विषयों के MCQ सॉल्व किए जाएंगे और MCQ सॉल्व करवाने के साथ-साथ परीक्षा के पैटर्न और कंसेप्ट पर भी विशेष ध्यान दिया जाएगा। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय छत्तीसगढ़ का आर्थिक सर्वेक्षण लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। आर्थिक सर्वेक्षण है क्या? आर्थिक सर्वेक्षण एक सरकारी किताब है जिसमें राज्य की सारी आर्थिक गतिविधियों के ट्रेंड और एनालिसिस को आंकड़ों के माध्यम से दर्शाया जाता है और इस सरकारी किताब से लगातार CGPSC प्रारंभिक परीक्षा में 15 से 20 प्रश्न पूछे जाते हैं। इस विषय को छात्र एक भय के रूप से भी देखते हैं क्योंकि इस किताब में अनगिनत आंकड़े होते हैं और किस आंकड़ों को पढ़ना है किसे नहीं पढ़ना है, महत्वता के आधार पर जब ये निर्णय नहीं ले पाते तो इसे परेशान हो जाते हैं। इस परेशानी को और समस्या को सॉल्व करने के लिए FTR के माध्यम से आर्थिक सर्वेक्षण की ये वीडियो सीरीज जारी की जाएगी, जिसमें कुछ भाग या कुछ चैप्टर मैं डील करूंगा और कुछ चैप्टर डील करेंगे सत्येंद्र सर। सबसे पहले प्रथम चैप्टर पर हम इस वीडियो पर बात करेंगे। पहला चैप्टर आर्थिक समीक्षा बाकी सारे चैप्टर का क्रक्स पॉइंट दर्शाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न से। सबसे पहला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन यहां पर दिए गए हैं। पहला कथन कहता है, छत्तीसगढ़ जनसंख्या के आधार पर देश का 10वां बड़ा राज्य है और ये जनसंख्या ली गई है जनगणना 2011 के परिप्रेक्ष्य में। दूसरा कथन कहता है, भारत की कुल जनसंख्या का यह 2.11% भाग बनाता है। कूट के रूप में यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें से हमें एक सही ऑप्शन चूज करना है। तो अगर आप छत्तीसगढ़ की जनसंख्या के बारे में बात करें तो जनगणना 2011 के आधार पर छत्तीसगढ़ की जनसंख्या 2.55 करोड़ होती है और इस आधार पर यह देश का 16वां बड़ा राज्य बनता है। तो जैसे ही हमने ये आंकड़े देखे, इस आंकड़े के आधार पर हमारा पहला कथन गलत हो जाता है। पहला कथन गलत होते ही जिस ऑप्शन पर कथन एक को सही कहा गया है वो भी साइड हट जाएंगे, जैसे कि ऑप्शन ए और ऑप्शन सी यहां पर हट जाते हैं। बच जाता है दो ऑप्शन, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी। इन दोनों में से सही ऑप्शन को चूज करने के लिए हमें दूसरे कथन की सत्यता को जांचना होगा और दूसरा कथन सत्य है जो कि कहता है कि यह भारत जनसंख्या का दो दशमलव एक एक प्रतिशत भाग बनाता है। तो इस आधार पर हमारा सही ऑप्शन बनता है ऑप्शन बी। चलिए अब हम आते हैं दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न छत्तीसगढ़ राज्य के लिंगानुपात या सेक्स रेशियो पर आधारित है। इस प्रश्न में भी तीन कथन दिए गए हैं और तीन कथनों के आधार पर कूट रूपी ऑप्शन भी दिए गए हैं। कथन पहला कहता है छत्तीसगढ़ राज्य में सकल लिंग अनुपात नौ सौ इक्यानवे है। दूसरा कथन कहता है छत्तीसगढ़ राज्य का लिंग अनुपात भारत संघ में पांचवा स्थान दर्शाता है। और तीसरा कथन कहता है ग्रामीण क्षेत्र का लिंग अनुपात शहरी क्षेत्र की तुलना में कम है। तो चलिए लिंग अनुपात से संबंधित फैक्ट्स की बात करते हैं। छत्तीसगढ़ का सेक्स रेशियो नौ सौ इक्यानवे है तो ज़रूर, और यह पांचवा रैंक भी भारत संघ में दर्शाता है। लेकिन अगर आप ग्रामीण और शहरी क्षेत्र के लिंग अनुपात की तुलना करें तो ग्रामीण क्षेत्र में लिंग अनुपात हमें दिखता है एक हज़ार एक और शहरी क्षेत्र में हमें यह लिंग अनुपात दिखता है नौ सौ छप्पन। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि ग्रामीण क्षेत्र का लिंग अनुपात शहरी क्षेत्र से तुलनात्मक रूप से ज़्यादा है। और जैसे ही आपने ये तीन आंकड़े देखे आपको तीसरा कथन गलत देखने को मिलेगा। इससे आप ये भी निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। तो इसके पीछे कारण ये है कि शहरी क्षेत्र के विकास के या छत्तीसगढ़ का शहरीकरण होने के कारण ग्रामीण क्षेत्र के बहुत सारे युवा, खासकर पुरुष युवा वर्ग, शहरों की ओर अच्छे अवसर के लिए चले जा रहे हैं, प्रस्थान कर रहे हैं, जिस कारण से हमें ग्रामीण क्षेत्र में अच्छी सेक्स रेशियो दिख रही है और शहरी क्षेत्र में थोड़ी कम दिख रही है। ध्यान रखिएगा, लिंग अनुपात शहरी क्षेत्र में कम होने के और भी कारक हैं, लेकिन उन कारकों में एक ये भी कारक सम्मिलित होता है। तो इस आधार पर हमारा तीसरा स्टेटमेंट गलत होता है और तीसरा स्टेटमेंट गलत होते ही हम आते हैं सही ऑप्शन की तलाश में। अगर हम सही ऑप्शन को देखें तो जैसे ही तीसरा स्टेटमेंट गलत होता है, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी ऑटोमेटिकली यहां से साइड हट जाता है। यह एक एलिमिनेशन मेथड होता है। एलिमिनेशन मेथड पर आप गलत वाले ऑप्शंस को पहले साइड कर देते हैं, तो आपके पास में जो ऑप्शन बच जाते हैं उनसे सही ऑप्शन चूज करना होता है। तो जब आप ऑप्शन बी और सी को यहाँ हटा देते हैं, क्योंकि यहाँ पर तीन को भी सही कहा गया, तो आपके पास बच जाता है ऑप्शन ए और ऑप्शन डी। और इन दोनों में से सही चूज करने के लिए आपको स्टेटमेंट टू के बारे में जानकारी होनी चाहिए और स्टेटमेंट टू बिल्कुल सही है। इस आधार पर ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही होता है। तो अभी तक इन दो प्रश्नों के आधार पर हमें कुछ फैक्ट्स मिल चुके हैं। फैक्ट्स मिल चुके हैं हमें जनसंख्या के आधार पर, फैक्ट्स मिल चुके हैं हमें लिंग अनुपात के आधार पर। चलिए अब हम आते हैं तीसरे प्रश्न पर, और तीसरा प्रश्न है छत्तीसगढ़ की साक्षरता दर या लिटरेसी रेट के ऊपर। प्रश्न है कि राज्य की साक्षरता दर क्या है।
ऑप्शन ए सत्तर दशमलव तीन प्रतिशत, ऑप्शन बी अस्सी प्रतिशत, ऑप्शन सी चालीस प्रतिशत, ऑप्शन डी चौहत्तर प्रतिशत। और इसका सही जवाब है सत्तर दशमलव तीन प्रतिशत, यानी सही ऑप्शन बन जाता है ऑप्शन ए। तो ध्यान रखिए कि CGPSC पर जब ये आर्थिक सर्वेक्षण संबंधित प्रश्न आएंगे, कथन रूपी भी आ सकते हैं और सिंगल फैक्चुअल भी आ सकते हैं। इसके बाद अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर, और यह प्रश्न आधारित है शिशु मृत्यु दर और मातृत्व मृत्यु दर के ऊपर। प्रश्न कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है एसडीजी के अनुसार, एसडीजी यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, विकास के कुछ यहां पर लक्ष्य रखे गए हैं वर्ष 2030 तक। उसी आधार पर छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में यह प्रश्न बनता है। पहला कथन कहता है एसडीजी के अनुसार 2030 तक शिशु मृत्यु दर को 15 तक लाने का लक्ष्य रखा गया है। और दूसरा कथन कहता है एसडीजी के अनुसार 2030 तक मातृत्व मृत्यु दर को 100 से कम लाने का लक्ष्य रखा गया है। तो सबसे पहले तो हम यही बात कर लें कि शिशु मृत्यु दर का क्या अर्थ है। शिशु मृत्यु दर दर्शाता है प्रति हजार जीवित जन्म बच्चों पर होने वाले शिशुओं की मृत्यु की संख्या को। और इसके हमारे छत्तीसगढ़ के आधार पर या छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में क्या फैक्ट बनते हैं, तो जरा हम देखते हैं। वर्ष 2000 में यह संख्या थी 77, 2016 पर यह संख्या आ जाती है 39 और 2030 तक का लक्ष्य रखा गया है 15। और अगर मातृत्व मृत्यु दर की आप बात करें तो यह प्रति लाख जीवित जन्मों में माताओं की होने वाली मृत्यु को दर्शाता है। और इसका फैक्ट छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में है। 2001-3 पर यह संख्या थी 379, जो कि 2015 पे आकर हो गई 173 और 2030 तक लक्ष्य रखा गया है 100 से कम का। इन फैक्ट्स के आधार पर अगर हम इन दोनों कथनों को देखें तो दोनों ही कथन हमें सही प्राप्त होते हैं। और कूट रूपी इस ऑप्शन पर अगर हम जाएं तो हमें दिखता है कि ऑप्शन ए यहाँ पर सही ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पर 1 और 2 दोनों को सही दर्शाया गया है। शिशु मृत्यु दर और मातृत्व मृत्यु दर की इस घटते क्रम की, इस घटते प्रवृत्तियों के आधार पर एक निष्कर्ष आप ये भी निकालते हैं कि छत्तीसगढ़ राज्य में स्वास्थ्य की जो सेवाएं हैं वो काफ़ी बेहतर हो रही है और यह बेहतरी शिशु मृत्यु दर और मातृत्व मृत्यु दर के गिरते हुए आंकड़ों पर देखा जा रहा है। अगला प्रश्न है छत्तीसगढ़ राज्य के जीएसडीपी पर।
जीएसडीपी क्या होता है ये जानने से पहले जीडीपी समझ लेते हैं। जीडीपी अर्थात ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, हिंदी में कहें तो सकल घरेलू उत्पाद। एक निश्चित समय अवधि पर किसी भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को उस भौगोलिक क्षेत्र का सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं या ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहते हैं। यह मौद्रिक मूल्य किसी भी भौगोलिक क्षेत्र की एक अच्छी आर्थिक वृद्धि की या फिर बुरी आर्थिक वृद्धि दोनों की ही यहाँ पर स्थिति को दर्शाता है। जब यह भौगोलिक क्षेत्र राज्य का हो जाता है तब हम उस मौद्रिक मूल्य को जीएसडीपी कहेंगे या ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। और इसी आधार पर यह अगला प्रश्न बनता है। प्रश्न है, जीएसडीपी के संदर्भ में कथनों पर विचार करें। पहला कथन, 2012-13 से 2018-19 की जीएसडीपी स्थिर भाव में औसत वृद्धि 6.08% दर्ज की गई है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जीएसडीपी के आगे एक और शब्द जुड़ा हुआ है जिसे हम देख रहे हैं स्थिर भाव के रूप में। यह स्थिर भाव और प्रचलित भाव क्या होता है, तो यह मुद्रास्फीति के प्रभाव को मापने का एक तरीका होता है। इसके बारे में विशेष तौर पर हम देखेंगे जब राज्य आय वाले चैप्टर को हम डील करेंगे। दूसरा कथन कहता है 2018-19 में जीएसडीपी स्थिर भाव में 5.66% वृद्धि दर्ज की गई है। इन दोनों कथनों के आधार पर कूटरूपी ऑप्शन भी आपके सामने में रखे हुए हैं। और अगर हम देखें तो ये दोनों ही कथन हमारे गलत होते हैं, क्योंकि आंकड़ों को जो प्रतिशत वृद्धि के आंकड़े हैं इन्हें हेरफेर कर दिया गया है। इस तरीके के क्वेश्चन आपको डील कराने का उद्देश्य ये है कि जब भी आप तैयारी करें और जब भी आप क्वेश्चन पढ़ें तो सिर्फ फैक्ट्स पर ध्यान ना रहें, उस कथन पर, उस स्टेटमेंट के भाव पर भी आपकी नज़र बराबर से बनी रहे। और यह आप देख सकते हैं कि जो वार्षिक वृद्धि, औसत वृद्धि दर्ज की गई है, वास्तविक रूप से यह है आपकी 5.66%, जबकि 2018-19 पर जीएसडीपी की वृद्धि दर दर्ज की है 6.8%। यह है वो वास्तविक आंकड़े और इस आधार पर ये दोनों ही कथन गलत होते हैं और इस आधार पर हमारा ऑप्शन ए भी सही होता है, एक और दो दोनों गलत। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं जीएसडीपी से संबंधित ही कुछ अन्य प्रश्नों पर। जीएसडीपी के मौद्रिक मूल्य को तीन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है, कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र। पहला प्रश्न कृषि क्षेत्र से संबंधित है, तो देखते हैं जीएसडीपी स्थिर भाव में कृषि क्षेत्र संबंधित कथनों पर विचार करें। कथन एक कहता है 2014-15 से 2018-19 तक न्यूनतम वृद्धि दर वर्ष 2015-16 में दर्ज की गई है। 2014-15 से 2018-19 तक औसत वृद्धि 5.34% दर्ज की गई है। 2018-19 में 3.99% वृद्धि दर्ज की गई है और 2018-19 में कृषि क्षेत्र की जीएसडीपी में 17.21% भागीदारी भी देखी गई है।
ये अलग-अलग जो कथन हैं ये दर्शाते हैं एग्जाम के पैटर्न को। जब भी ये प्रश्न आते हैं तो आप ये ध्यान रखें कि इसमें कृषि क्षेत्र की भागीदारी भी आपको याद हो, जो वर्तमान वर्ष होगा, जो लेटेस्ट ईयर हो गई उसकी वृद्धि दर भी आपको ध्यान में हो, जो औसत वृद्धि हुई है आपकी जितने भी आंकड़े दिए गए हैं, जितने भी वर्ष दिए हैं वो भी ध्यान में हो, और साथ में न्यूनतम और अधिकतम वृद्धि कब दर्ज की गई है ये भी ध्यान में हो। CGPSC ने अपने पैटर्न पर ये सारे तरीकों का बखूबी इस्तेमाल किया है। तो चलिए हम देखते हैं कि कृषि क्षेत्र के बारे में कुछ जानकारी। कृषि क्षेत्र जब हम कहते हैं तो कृषि क्षेत्र के अंतर्गत फसलें, वानिकी अर्थात फॉरेस्ट्री, मत्स्य पालन अर्थात फिशरी और पशुपालन अर्थात एनिमल हस्बेंड्री सम्मिलित होते हैं। इस कृषि क्षेत्र का जीएसडीपी स्थिर भाव पे क्या प्रवृत्ति है, जरा उस पर भी बात कर लें। जीएसडीपी के 17.1% भाग 2018-19 में कृषि क्षेत्र बनाता है। जब हम बात करें 2018-19 में कितनी वृद्धि दर्ज की गई है तो इसके सही आंकड़े हैं 3.99%। 2014-15 से लेकर 2018-19 तक जब आप औसत वृद्धि देखेंगे तब आपको यह मिलेगा 5.34%। और जब आप देखेंगे कि न्यूनतम वृद्धि कब दर्ज की गई है तो यह आपको मिलेगा वर्ष 2015-16 में, जो कि दर्शाता है माइनस जीरो दशमलव नाइन फाइव परसेंटेज। इन आंकड़ों को अगर आप इन कथनों पर मैच करें तो आप पाएंगे कि सारे ही कथन हमारे सही हो जाते हैं। और इस प्रकार से जब हम कूट पर पहुंचे तो हमको मिलेगा कि ऑप्शन ए, बी, सी और डी में से सही ऑप्शन के रूप में हमें मिलता है ऑप्शन सी, जो कि कहता है कि 1, 2, 3, 4 कथन सभी यहाँ पर सही हैं। जिस प्रकार से हमने कृषि क्षेत्र को कवर किया उसी प्रकार से अब हम अगले क्षेत्र पर भी बात करेंगे और वह होगा उद्योग क्षेत्र। यह प्रश्न कहता है जीएसडीपी स्थिर भाव में उद्योग क्षेत्र का 2014-15 से 2018-19 तक की प्रवृत्तियों पर चर्चा करें। कथन एक, 2014-15 से 2018-19 तक औसत वृद्धि चार दशमलव शून्य सात प्रतिशत दर्ज की गई है। अधिकतम वृद्धि वर्ष 2016-17 में दर्ज की गई है और न्यूनतम वृद्धि वर्ष 2015-16 में दर्ज की गई है। अब हम बात करते हैं उद्योग क्षेत्र में कौन-कौन से भाग सम्मिलित होते हैं। तो जब हम उद्योग क्षेत्र कहें तो उद्योग क्षेत्र में सम्मिलित होता है खनन, सम्मिलित होता है निर्माण, विनिर्माण, या मैन्युफैक्चरिंग, ये हो गया आपका कंस्ट्रक्शन, ये हो गया मैन्युफैक्चरिंग। इसी पर आता है जल आपूर्ति और अंतिम में इसके अंतर्गत आ जाता है विद्युत। यह भाग उद्योग क्षेत्र के भाग बनते हैं। ध्यान रखिएगा कि खनन जो है वो प्राथमिक क्षेत्र में आता है। प्राथमिक क्षेत्र और कृषि क्षेत्र दोनों भिन्न होते हैं, कंफ्यूज नहीं होंगे। कृषि क्षेत्र में खनन नहीं आता, लेकिन प्राथमिक क्षेत्र में खनन बेशक आता है। क्योंकि जब हम क्षेत्रों की बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र हम उन क्षेत्रों को कहते हैं जहां पर आर्थिक गतिविधि सीधा प्रकृति से जुड़ी होती है। और जब उद्योग क्षेत्र आप कहें तो जो प्राथमिक क्षेत्र से हमें उत्पाद प्राप्त होता है, उद्योग क्षेत्र में यह कच्चे माल की तरह प्रयोग किया जाता है। चलिए अब हम उद्योग क्षेत्र की यहां पर प्रवृत्तियां देखते हैं जीएसडीपी में। स्थिर भाव बेशक, क्योंकि स्थिर भाव पर ही चर्चा हम करेंगे चैप्टर वन पर। सैतालीस दशमलव एक सात प्रतिशत उद्योग क्षेत्र का बनता है जीएसडीपी में। 2018-19 अर्थात जो करंट ईयर पर या जो लेटेस्ट वृद्धि दर दर्ज की गई है, यह हमें दिखता है पाँच दशमलव तीन छह प्रतिशत। दो हज़ार चौदह पंद्रह से लेकर दो हज़ार अठारह उन्नीस तक जो हमें यहाँ पर औसत वृद्धि देखने को मिलती है वह है चार दशमलव जीरो सात प्रतिशत। फिर उसके बाद जो मैक्सिमम ग्रोथ रेट हमें मिल रही है, अधिकतम वृद्धि, यह मिल रही है हमें 2016-17 में, और यह कितनी वृद्धि हुई थी उस समय, तो नौ दशमलव नौ दो प्रतिशत। और जो मिनिमम है वो हमें मिला था 2014-15 में, और ये कितना था, तो minus one point five five percentage. ये हैं आंकड़े उद्योग क्षेत्र के जीएसडीपी पर। और इन आंकड़ों के आधार पर अगर आप देखें तो न्यूनतम वृद्धि वर्ष वाला जो कथन है वो गलत होता है, क्योंकि न्यूनतम वृद्धि वर्ष 2015-16 कहा गया है कथन तीन में, बल्कि वो कितना है 2014-15। तो जैसे ही हमारा कथन तीन गलत होता है, एलिमिनेशन मेथड का प्रयोग हम करते हैं। यहाँ पर तीन जो कथन है, मतलब ऑप्शन बी, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी पे ये तो ऑप्शन हट जाते हैं और एक ही ऑप्शन बच जाता है, वही सही होगा ऑप्शन ए, एक और दो दोनों सही। चलिए अब हम ठीक इसी प्रकार से सेवा क्षेत्र से संबंधित प्रश्न पर चर्चा करते हैं। सेवा क्षेत्र से संबंधित प्रश्न है, जीएसडीपी स्थिर भाव में सेवा क्षेत्र की 2014-15 से 2018-19 की स्थितियों पर चर्चा करें। यहां पर आपको पांच कथन दिख रहे हैं। अब आप यह समझ लें कि चाहे वो कृषि क्षेत्र हो, उद्योग क्षेत्र हो या सेवा क्षेत्र हो, उन्हें इन पांच कथनों के आधार पर या पांच फैक्ट्स आपको कम से कम स्मरण रखने होंगे। इन्हीं पांच कथनों पर, फैक्ट्स पर आपसे कई प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे कि पहला कथन कहता है जीएसडीपी में भागीदारी पैंतीस दशमलव छह तीन प्रतिशत है। 2014-15 से 2018-19 तक औसत वृद्धि पाँच दशमलव आठ सात दर्ज की गई है।
सर्वाधिक वृद्धि वर्ष 2015-16 में 9.07% देखी गई और न्यूनतम वृद्धि वर्ष 2016-17 में 3.5% देखी गई है। 2018-19 में वृद्धि 6.93% दर्ज की गई है। अब हम बात करते हैं कि सेवा क्षेत्र के ये आंकड़े क्या क्या हैं। तो इसमें अगर हम देखें तो कथन 3 और कथन 4 गलत हैं। क्यों? क्योंकि सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है वर्ष 2017-18 में और यह दर्ज हुई है 9.07%। तो इस आधार पर अगर आप कथन 3 देखें तो प्रतिशत के आंकड़े तो सही हैं लेकिन वर्ष उसमें गलत हैं। फिर उसके बाद अगर आप चौथे कथन को देखें जहां पर न्यूनतम वृद्धि की बात की गई है मिनिमम की, तो यह किया गया है 2016-17 में और इसमें वृद्धि दर्ज की गई है 3.2%। इन दोनों ही कथनों को गलत करते हुए हमने क्या सीखा कि एक पर हमने देखा कि वर्ष गलत दिया था लेकिन प्रतिशत सही था, दूसरे में हमने देखा कथन पर कि वर्ष सही था लेकिन प्रतिशत गलत था। तो इसलिए जो वर्ष होगा और जो प्रतिशत होगा वो दोनों साथ में मेलजोल लगाकर आप याद रखें। जैसे ही तीसरा और चौथा कथन गलत होता है हमें सही ऑप्शन के रूप में मिल जाता है ऑप्शन डी, 1, 2 और 5 सही। तो इस प्रकार से हमारा सेवा क्षेत्र भी समाप्त होता है। जीएसडीपी के सेवा क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और कृषि क्षेत्र के किस प्रकार के प्रश्न आएंगे, कौन से आंकड़ों को याद रखना है और कौन सा पैटर्न CGPSC ने धारण किया है, इन सारी चीज़ों पर हमारी समझ अभी तक विकसित हो चुकी होगी। अब हम अगले प्रश्न पर पहुंचते हैं। अगला प्रश्न है उचित मूल्य की दुकानों की संख्या के आधार पर, फेयर प्राइस शॉप। प्रश्न कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आप ध्यान दे रहे होंगे अभी तक हमने अधिकतम प्रश्नों को कथन रूप में डिस्कस किया है। क्यों किया है? क्योंकि हमारा उद्देश्य है कि हर एक क्वेश्चन पर हम इतने सारी चीज़ों को कवर कर लें जिससे आपके संपूर्ण तैयारी यहां पर हो जाए FAST TRACK REVISION के तौर पर। तो कहता है पहला कथन, अक्टूबर 2018 तक ऐसा भी प्रश्न CGPSC पूछता है कि जो दिन और तारीख है उसे प्रदर्शित किया जाता है। अक्टूबर 2018 तक ग्रामीण क्षेत्र में उचित मूल्य की दुकानों की संख्या 1254 थी। दूसरा कथन कहता है शहरी क्षेत्र में उचित मूल्य दुकानों की संख्या 11,044 थी। और ये दोनों ही कथन गलत होते हैं, क्योंकि अगर हम देखें तो कुल उचित मूल्य की जो दुकानें हैं उनकी संख्या छत्तीसगढ़ में अभी देखने को मिल रही है बारह हज़ार दो सौ अंठानवे। और ये कैसा होता है? तो ग्रामीण क्षेत्र की जब आप बात करें तो यहाँ पर आपको दिखेगा ग्यारह हज़ार चौवालीस दुकान और शहरी क्षेत्र पर दिखेगा आपको बारह सौ चौवन दुकान। और इन दोनों को जोड़ देने से आपका मिल जाएगा बारह हजार दो सौ अंठानवे उचित मूल्य के दुकानों की संख्या छत्तीसगढ़ राज्य में। तो चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के राजकोषीय नीति के आधार पर। राजकोषीय नीति क्या होती है? सरकार की आय और व्यय से संबंधित नीति को ही हम राजकोषीय नीति कहते हैं। इस नीति के बारे में विशेष तौर पर आर्थिक सर्वेक्षण में एक और चैप्टर है, वहां पर इसके कंसेप्ट को भी हम डील करेंगे। इस समय हम डील करेंगे कर राजस्व प्राप्तियों के आधार पर दिए गया प्रश्न। पहला कथन कहता है 2018-19 में कुल राजस्व प्राप्तियों में कर राजस्व का योगदान 35.72% अनुमानित है। दूसरा कथन कहता है 2018-19 में राजस्व घाटा 4445.35 करोड़ रुपए अनुमानित है। तीसरा कथन कहता है 2018-19 में कुल कर राजस्व 7.15% वृद्धि अनुमानित है। 2018-19 में कुल राजस्व प्राप्तियों में पिछले वर्ष की तुलना में 6.25% वृद्धि अनुमानित की गई है। तो अगर आप इन कथनों को देखें तो ये सारे कथन ही आपको सही लग रहे होंगे, लेकिन इन कथनों में जो दूसरा कथन है उसमें एक कंसेप्चुअल क्लैरिटी की आवश्यकता है। अगर आप आंकड़ों को देखें तो आंकड़े दिखते हैं 4445.35 करोड़ रुपए, लेकिन ये आंकड़े राजस्व घाटा नहीं राजस्व अधिक को दर्शाता है। और यहां पर बोल दिया गया है राजस्व घाटा, अर्थात सिर्फ आंकड़ों को देखकर आपको सही आंसर का चयन नहीं करना है, आपको यह भी देखना है कि वो पूछ क्या रहा है, और इसे जानने के लिए आपकी कंसेप्ट की क्लैरिटी बहुत ज़्यादा चाहिए। राजस्व घाटा क्या होता है? जब राजस्व व्यय राजस्व प्राप्तियों से अधिक हो जाए, ऐसी स्थिति को राजस्व घाटा कहते हैं। अर्थात सरकार के वह खर्चे जिससे सामान्य रूप से पूंजी का निर्माण नहीं होता या उपभोग मूलक होते हैं, उसे परिपूर्ण करने के लिए भी सरकार की आय का प्रमुख स्रोत जो राजस्व प्राप्ति दर्शाता है वो परिपूर्ण ना हो, सक्षम ना हो, तो उसे राजस्व घाटा की स्थिति कहते हैं। राजस्व अधिक तब होता है जब राजस्व प्राप्ति अधिक हो जाता है राजस्व व्यय से, अर्थात उपभोग मूलक संपत्तियों का निर्माण ना करने वाले खर्चों को भी पूर्ण करने के बाद कुछ राशि राजस्व प्राप्ति में बच जाती है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत होता है क्योंकि यहाँ पर राजस्व घाटा लिख दिया गया है, लेकिन ये आंकड़ा राजस्व अधिक का है। और इस आधार पर अगर आप देखें तो दूसरा स्टेटमेंट हम गलत कर दें तो ऑप्शन ए साइड हट जाता है, ऑप्शन सी भी साइड हट जाता है और ऑप्शन डी भी साइड हट जाता है, और बचा हुआ ऑप्शन ऑप्शन बी सही है, 1, 3 और 4 सही। इसे और किस तरीके से देखना है, पूंजीगत प्राप्ति के ऊपर कैसे प्रश्न होंगे, पूंजीगत व्यय पर, राजस्व व्यय पर, विभिन्न प्रकार के घाटे, उनकी प्रवृत्तियां, इन सारे चीज़ों पर डिस्कस होगा आने वाले चैप्टर पर।
चलिए अब हम बात करते हैं अगले प्रश्न पर, और अगला प्रश्न है कृषि उपज मंडियों पर। राज्य में कृषि उपज मंडियों की संख्या है 69 और उप उपज मंडियों की संख्या है 118, लेकिन इस प्रश्न में पूछा गया है उपज मंडियों को और सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 69। अगला जो प्रश्न है ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि महत्वता इस आधार पर भी आप चयन कर सकते हैं कि जब आपकी उपलब्धि आंकड़ों पर बहुत ज़्यादा दिखे, और यह अगला प्रश्न इसी उपलब्धि को दर्शा रहा है। अगला प्रश्न है, राज्य में कुल जल क्षेत्र का कितना प्रतिशत जल क्षेत्र मछली पालन के अंतर्गत विकसित किया जा चुका है, और यह है चौरानवे दशमलव दो प्रतिशत, जो कि एक बहुत ही अच्छे आंकड़े को दर्शा रहा है। और ये बहुत ही अच्छे आंकड़े अच्छे स्थिति को दर्शाता है, और ये तो आपके लिए महत्वपूर्ण हो ही जाएगा। आप उन आंकड़ों को जरूर याद रखें जिसे आप देखकर गौरवान्वित महसूस करते हैं, जिसे आप देखकर यह महसूस करते हैं कि आप काफ़ी बेहतर स्थिति पर वर्तमान में हैं। साथ ही अगले प्रश्न में आए तो यह है खनिज से संबंधित पूछा गया है, वर्ष 2017-18 में खनिज से कितनी राजस्व आय हुई है, और सही ऑप्शन है ऑप्शन बी चार नौ एक एक दशमलव चार करोड़। विद्युत उत्पादन क्षमता पर यह पूछा गया है नवंबर 2018 तक। नवंबर 2018 तक राज्य में कुल स्थापित क्षमता है, तो सही ऑप्शन है ऑप्शन ए तीन चार दो चार दशमलव सात जीरो मेगावाट। और इस पर भी अगर आप डिटेल फैक्ट देखें तो अगर आप तापीय क्षमता देखें तो यह है थ्री टू एट जीरो मेगावाट। अगर आप जलीय क्षमता देखें तो यह है एक सौ अड़तीस दशमलव सात मेगावाट, और अगर आप अन्य को सम्मिलित कर लेते हैं तो यह हो जाता है छः मेगावाट। और इस आधार पर सही ऑप्शन बन जाता है तीन हजार चार सौ चौबीस दशमलव सात शून्य मेगावाट। इन सारे फैक्ट्स के बारे में जो डिटेल है वो आगे हुए आने वाले चैप्टर पर होंगे। अब एक महत्वपूर्ण बात कि जब भी हम आर्थिक सर्वेक्षण पढ़ रहे होते हैं तो हमारा ध्यान ये होता है कि इन फैक्ट्स को रटा कैसे जाए, इनको कैसे चार्ट लिया जाए जो हम भूले नहीं। तो ध्यान रखिएगा कि ऐसे किसी भी शॉर्ट ट्रिक पर आप ना जाएं। ये सारे आंकड़े जितनी ज़्यादा बार आप रिवाइज करेंगे उतनी ज़्यादा बार आपके दिमाग में ये छपे रहेंगे, और आपके दिमाग में अगर वो रिटेन कर गया एग्जाम तक तो आप सही आंसर ही टिक करके आएंगे, ये विश्वास रखें। कभी भी आंकड़ों के झाल में आप अपने आप को इतना मत फंसा लें कि आप कॉस्ट इफेक्टिवनेस देखना भी बंद कर दें। कभी भी किसी विषय को पढ़ने पर उतना ही समय लगाएं जिससे उसके जितने उसके आपको लाभ मिलने के अनुमान बनते हैं। तो इस जानकारी के बाद यह चैप्टर, यह वीडियो भी समाप्त होता है। साथ ही आगे अगले और वीडियो पर हम आपसे मिलते रहेंगे। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।